कानून गवस्था का मसला है या धर्म रास्था से जबन हों जो है और हिंडूस्तान का धर्म क्या है जब को ले कर चलना यह हिंदूस्तान का धर्म है मिरे लिए मदध एक फेत है और बीजेपी अपनी आइडियालोजी को हम तमाम पर मुसलत करना चाहे कोई बोले राम राम, कोई खुदाई, कोई सिर्फ साइए, कोई अना तालियों की गरगढ़ाट है लेकिन मसला टक्कर का है कहते हैं कि धर्म से बड़ी राजनीती कुछ होती नहीं और राजनीती से बड़ा धर्म कुछ है नहीं तो देश में ऐसे मुद्दे जो बार बार धर्म को लेकर क्यों टक्राने लगते हैं कानून विवस्था का मसला हो या फिर समविधान के तहट आने वाले इस्थितियों में रज और किंद्र का मसला हो कई मुद्दों पर चर्चा के लिए आज हमारे साथ बीजेपी के राष्टिय प्रवक्ता संबित पात्राजी है आपका बहुत-बहुत स्वागत है संबित पात्राजी AI MIM के अध्यक्ष और एक पहचान लिए हुए चेहरा उसाफदीन OIC साब भी हमारे दूसरे महवा है OIC साब आपका भी बहुत-बहुत स्वागत है संबित पात्राजी देखिए अभी जिस प्रकार से लिंचिंग को लेकर डिबेट भी हो रहा है और होना भी चाहिए लोकतांत्रीक देश है और जिस प्रकार से बार-बार पूछा जाता है और मैंने टीवी में देखा कि Not in my name ये जो पूरा अंदोरन हुआ उसमें हिंदुस्तान के नाम को बदल कर रखा गया लिंचिस्तान कि क्या हिंदुस्तान लिंचिस्तान बन गया है मैं तीन दिन पहले मत्था टेक ने गुर्दवारे गया था और वहाँ एक सबद मेरे कान में पड़ा मुझे लगता है मुझे उस सबद के शाथ सुरू करना चाहिए क्यूंकि वो सबद हिंदुस्तान के असली पहचान को आपने धर्म की बात कही पुन्य जी धर्म का मतलब होता है संस्कुर्ट में धारायती इति धर्म जो धारन करता है वही धर्म है और हिंदुस्तान का धर्म क्या है सब को लेकर चलना ये हिंदुस्तान का धर्म है और यही उस सबद में था वो सबत था कोई बोले राम राम कोई बोले राम राम कोई खुदाई कोई सिर्फ सईया कोई अनाम सदियों से भारत वर्ष के इस भूमी पे कोई राम कहता आया है कोई खुदा कहता आया है कोई अनाम कहता है और कोई संया कहता है और बहाँ पसार के हमने सब को एक किया है यह हिंदुस्तान की भूमी है पुन्य जी यह लिंचिस्तान नहीं है और मैं हाथ जोड़ कर कहूंगा कि अपने राजनेदिक उत्देश्यों के कारण इस महान भूमी को लिंचिस्तान के नाम स तो सुनन जी मैं आकड़े लेकर आया हूं कितने उस समय हुए कितने इस समय हुए नहीं होने चाहिए थे मगर छोटे राजनितिक विजन के कारण इसे बिगार कर देखा जाए धर्म को जोड़के इसको देखा जाए यह उचित नहीं है चलिए गजब का सइयोग है आकड़े कर हम भी आए हैं आज इससे भी टेकराट होगी बहराल कौन बना रहा है लिंचस्तान कौन है वो लोग वैसी साब नहीं मालूं यह संपित एक्सपर्ट है उनसे पूछ लीजी आप मुझे नहीं मालूं मैं मुझे फिकर हिंदुस्तान की मुझे फिकर इसलिए है क्योंकि जब इसलिए आइडियोलोजी को हम तमाम पर मुसल्ट करना चाहती है बीजेपी आइडियोलोजी बिलिफ करती है और यही वज़े है कि इंडिया टुडे लेटस संपित नहीं पड़े होंगे वनना उसको लेकर अच्छा होता लेटस इंडिया टुडे में लिखा गया है कि 36 लो कि इसमें आईसाई इंवाल्व है कि इसमें लशकर तयबा इंवाल्व है कौन इंवाल्व है सरकार तो आपकी है और जब तक आप इसको मैटर ओफ फेद बना कर चलेंगे प्राइम इनिस्टर और सो मरतबा बोले जमीन पर इसको कुछ असार रने वाला नहीं है क्योंकि बी बीजेपी गौरक्षों की अपीजमेंट कर रही है बीजेपी अपनी आइडियोलोजी के मानने वालों की अपीजमेंट कर रही है इसलिए उनकी हिम्मतیں बुलंद हो रही है दो मिसाल देता हूँ परसुन जी मोसिन शेख को मारा गया जब बीजेपी की सरकार वोएने की तो फिर कल्चरल मिनिस्टर वहां पर क्यूं जाते हैं उसके पास। ठीक है उसकी मौत हुई जेल में हुई आप वहाँ पर चले जाते हैं इंडिया टुडे की रिपोर्ट में जो डेटा दिया गया है इसमें डिसंबर नौ करनाल में काउव जिलांटीज ने कुषनूर को मार दिया गया जी तो हर्याना के सीम ने कहा कि इनके खिलाफ क्रिमिनल केसे हम रिवोक कर देंगे यह आपकी रिपोर्ट है मेरी रिपोर्ट नहीं है अब इसको भी अंटिनेशनल कहे देंगे अब तो यही मैं कहा रहा हूँ कि जब तक बीजेपी इस मुलक में अपने फेद को आइडियोलोजी बना कर गवर्नेंस करेगी इस तरह के वाखियात होते रहेंगे वैसी साब और संबित पात्रा जी हमें लगा था कि शायद पहले ही राउंड में आप दोनों आएंगे इस बात को लेकर कि इस देश के भीतर एक समविधान है आपने उसको धर्म के जरिये अपने तरीके से देखने की कोशिश की आपने उसके विचारधारा को लियाया इस देश में एक समविधान है और मेरे ख्याल से प्रधान मंत्री हो या राजपती भी आने वाले समविधान की ही शपद लेंगे आपने भी समविधान की ही शबद लिया है आप दोनों ने पहले राउंड में एक वाक की ये नहीं बोला कि ये कानून व्यवस्था का मसला है समविधान इसकी इजाजत नहीं देता है आपने संयोग से राजनितिक टर्न लिया और बीजेपी से जोड़ दिया और आपने संयो देश है गुजरात है जारखंड है महरास्ट है और एक करनाटक है जहां कॉंग्रिस शासित राज्य है चार हफ्तों में जवाब भी मांगा है सेंटर ने जिरह करते हुए कहा हम बरदास्ट नहीं करेंगे हमारा सवाल ये है इस देश में सम्विधान चलता है या राजनिति दलों की अपनी मनवरजी चलती है चलता क्या है नाम को तो सम्विधान जरूर है मगर ग्राउंड पर उस पर कोई इंप्लिमेंटेशन नहीं होता सम्विधान माइने नहीं रखता है सम्विधान माइने रखना चाहिए अगर अगर मैं ओत लिया हूं कॉंस्टूशन पर चा सम्विधान माईने नहीं रख रहा है सत्ता चलाते वक्त संवित पात्राजी बहुत सीधे तोर पर आई हमको लगता है बीजेपी आस था हम नाम लेना शुरू करे तो जो नाम सुप्रीम कोट में उसे बजरंगदल का नाम था गवरक्चक समीती था विशंदू परिशे था हम इसके ग्लेमराइजेशन में नहीं जा रहे हमारा ये कहना है एक भी व्यक्ति अगर भी सड़क पर भीरतंत्र से मारा जाता है जिम्मेदारी किसकी है बिल्कुल सही बात है मैं इसका उत्तर दूँगा मगर कुछ प्रशन अभी आदर में ओवेशी जी ने उठाया है समविधान के विशे में आपने पूछा कि हमने समविधान की बात क्यूं नहीं की और ओवेशी जी ने कहा समविधान तो है मगर जमीन पे समविधान उतर नहीं रहा है मैं आपको एक उदाहरन देता हूँ और OVC जी आप ही को जोड़ कर उदाहरन देता हूँ जब समविधान के अनुसार ही सुप्रीम कोट ने उससे नीचे के हाई कोट ने उससे नीचे लोवर कोट ने सभी ने मिलकर याकूब मेमन को फांसी दिया तो OVC जी मैं बाइज़त कह रहा हूँ कि आप वो वेक्ति हैं जो कह रहे थे समविधान नहीं उतर रहा है याकूब मेमन को फांसी इसलिए दी गई क्योंकि वो मुसल्मान है मैं समविधान को धारन नहीं कर रहा हूँ चलिया आपका याक्षेप हो सकता है क्योंकि मैं राजनेतिक दल का वेक्ति हूँ मगर सुप्रीम कोट भी समविधान को बचा नहीं पा रही है और याकूब मेमन को फांसी पे चड़ा दे रही है किसकी विचारधारा में खोट है आप खुटताय करें दूसी बात आपने कहा क्रिमिनल लोगों को रिभोक कर देती है ये भारती जन्ता पार्टी के सरकार देखिए आप बड़े हैं मैं हमेशा कहता हूँ आप सांसद हैं आप एक जाना पहचाना चेहरा है मगर मैं छोटा ही सही मगर भारत का नागरिक हूँ मैं आप से सवाल पूछता हूँ आप वो सांसद हैं जिन्होंने चन्दिन पहले हाइद्राबाद में जब साथ लोगों को घिरफतार किया गया आईएस आईएस को वो समर्थन कर रहे थे आप बाहर आके कहें कि मैं उनका समर्थन करता हूँ और उनके लिए मैं लीगल एड दूँगा कहां गया वो समविधान देखिए धर्म की आधार पर समविधान को देखने का प्रयास करना ये भारत को बाटने की चेश्टा है और मैं बार-बार सीना ठोक के इस सचाई को रखूंगा तीसरी बात आपने कहा रोहिनी सालियान उनके उपर प्रेशर डाला गया भाई साहब इस देश का आलम अपीजमेंट अपीजमेंट शब्द भी नोंने कहा था भाई साहब इस देश में अपीजमेंट का आलम यहा है कि चुनाव के कारण, वोट पाने के कारण हिंदू आतंकवाद ये शब्द गढ़ने के कारण रोहिनी सालियान का विशय है न समझोता ब्लास्त में पाकिस्तान, अमेरिका, युनाइटेड नेशन सब कह रहे हैं कि समझोता ब्लास्त में पाकिस्तान का हाथ है मगर ये भारत के जैचंद जो बैठे हैं चंद वोट पाने के लिए हिंदूओं को आतंकवादी सिद्ध करने में लगे हुए है आप बताएं संविधान कहा चला गया और अंत में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा जो आपका प्रश्न था जिम्मेदार हम सब हैं अगर एक भी व्यक्ति कहीं मरता है हम सब को चाहे विपक्ष में हैं चाहे सत्ता में हैं हम सब को मिलकर किसी व्यक्ति को सड़क के बीच में मरने नहीं देना चाहिए अपील करते हैं आपके चैनल के माध्यम से भी अगर गोरक्षा के नाम पे कोई क्रिमिनलिटी कर रहा है तो प्रधान मंत्री की बात को माने गांधी और बिनोबा भावे से बड़ा गोरक्षक इस विश्व में कोई नहीं था उस प्रकार से गाय माता की रक्षा की जाए ना कि कि किसी के जान को लेका तो हमें लगता है थोड़ा सा आपने उलट दिया ने ने हम लोग तुछ की नैशनल मीडिया में हैं और लाइव हैं और चीजें पुरी दुनिया सुन रही है देख रही है रेफरेंस में जा सकते हैं आत्मा गांदी का कहना था कि गौर अक्षा के लिए किसी की जान मत लीजिए आप अपनी जान दे दीजिए नहीं इसमें स्वराज वाला मसला नहीं था अपनी जान देने का जिक्र कहा था पहली बात दूसरी बात आप महीन राजनिती ना कीजिए आपने सारी चीजों को फिर को समिधान में ताकपर रखा गया था दो हजार दो में गुजरात में जो हुआ हिंदुस्तान को ताकपर रखा गया था आप सेलेक्टिव होकर चीजों को अगर रखेंगे तो उसका मतलब यह होगा आप अपनी महीन राजनिती करेंगे वो अपनी महीन राजनिती करेंगे हम इस पर आ रहे हैं जिन अब मसला वैसी साथ एक कदम और आगे बाए मैं आदे मिनिट में का जवाब दीज़ा हूँ पहले याखूब महमन की बात कही याखूब महमन का मैं फिर से कह रहा हूँ संपित को शायद सेलेक अकाली दल के चेर्मेन जाके परनम मकर्जी से मिल जो प्रेजिडेंट है उस वक्त के मरसी कर दीजे मत दीजे फासी आप सरकार में थे टामल नाडू के सम्नी रेजोलूशन पास किया के राजीव गानी के खातिलों को फासी नहीं दी जाए आप के पास आगया आप को मैंने लीगल हेल्प लिया कि सम्विधान में कॉंस्टूशनल राइट ने कि उसको मिलना कि हमने अजमल कसब को वकील नहीं दिया क्या दुनिया के सामें नहीं बता कि इनसाफ करेंगे और अगर कोट उनको सजा देती है तो बिलकुल मिलना चाहिए मेरी लड़ाई कॉंस है सही नहीं है तो यह जो मेजॉरेटेरियन फार्म ?'फ देमोकरेसी कि माने ने रहेंगे इस कि अब तक दूस्ष करते हैं तो उसमें इसमें सिर्फ वही नाम निकल को आते हैं जिससे लगता है कि दूसरी तरफ बीजेपी खड़ी है तो वह उन नामों को जिक्र करें याकूम मैनन का जिक्र करेंगी आप इदर कुछ मुझे आपने तो पूरे एक्जामपल दे दी इसलिए मैंने उसके इजाफा किया आपने दिल्ली की मिसाल दे दी आपने गु इसको जोड़ दीजेगा आपने जिक्र किया कि एक भी व्यक्ति मरता है तो हम सब की जिम्मेदारी है समविधान के अनुसार इस देश में कानून का राज है कानून की रक्षा के लिए ही जंता अपने वोट देती है नुमाइंदों को चुनती है और सरकार भेजती है जब आप यह कह देते हैं कि हम सब जिम्मेदार हैं तो लगता ऐसा है कि हर को या तो प्रव मिनिस्टर है या हर कोई मुकमन्तरी है और हर कोई सिस्टम चला सकता है यकिना जो आपको सुविधा है वो दूसरे सुपडारी स्टेट को लेन ही होगी क्यों बचाए transformation प्र Rede sir बुलर जब पूरा सुप्रीम कोट में बुलर का केस गया भारती जनता पार्टी ने नहीं कहा थे इंको फासी मत दीजे सुप्रीम कोट ने कहा mental instability है पागलपन है इसलिए बहुत लेट हो चुका है फासी देने में इसलिए फासी मत दीजे लेट किसने सुप्रीम कोट जूट बोल रहे हैं आप अब सुप्रीम कोट का वर्डिक निकाल के पढ़िये पढ़िया आपके बीच में बिल्कुल नहीं आपको इंट वोड़ा तो आप मेरे प्रिवेज्ज मोशन लाइए गा अभी रुख जाईए सुप्रीम काउंटर जरूर करिए मैं बिना तयारी नहीं आता हूं प्रसुन जी बिल्कुल सही बात कोट ने कहा था फासी होनी चाहिए फासी क्यों नहीं अरे सुन तो लीजिए सुन तो लिजिए अरे पर था प्रके नहीं आते है अरे आप अuting को नहीं आ पहसी नहीं हो सकती है क्योंकि इतने वर्षों तक क्यों आप कॉंग्रेस के साथ सरकार क्यों कॉंणान को नहीं दिया आप सामें वेसी साहब जीत नहीं सकते हैं तो वीच में रोकिये बच्ट तरकों में जीती है ऐसे नहीं तो आप रुख जाईए बुल्डर को कल देजिए राजीव गानी फांसी अगर बुलर को दी गई दसियों वर्ष तक वो फांसी की सजा क्यों नहीं कारिरत हुई कांग्रेस की सरकार थी ये कोईलिशन में थे पूछिए जब नहीं हो पाई तो उसी सुप्रीम कोट ने कहा मेंटल इंस्टेबिलिटी है अब नहीं दिया जा सकता नहीं दिया गया देखिए आप जिस प्रकार क कि राजनीती कर रहे हैं अभी आप हवाला दे रहे थे कि Constitution का पालन होना चाहिए मैं बोलता हूँ आप अपने आर्काइव से वह बाइट सुन लिए साब आपने चूज के सामने अकाली दल गया था या नहीं गया था आपको जानकारी है मैं बुलर के साथ नहीं हूँ हमारी पार्टी बुलर के साथ नहीं है ना तो याकूम मेमन के साथ है ना किसी आतंक वादी के साथ है मुझे यह एक्सPềnM करने कर नहीं है। का बुरान वानी का समर्थन किसी भी कीमत पर करती नहीं है। आपने Constitution के विशे में कहा और मैं आपसे निवेधन करता हूँ। आपने अभी Majoritarian Democracy की बात की की बीड़ तंत्र और ये Hindu समाज Majoritarian Democracy भारती जनता पार्टी के माध्यम से ला रही है। साहब आप ही के भाई अकबर उद्दी नोवेसी ने कहा 15 मिनिट के लिए पुलीस हटा दो फिर हिंदूओं का हम क्या खर्शन करेंगे वो हिंदू देखते रह जाएंगे। Majoritarian mentality of parties like you. आप लोगों की पार्टी जिस प्रकार से मुसल्मानों के वोट के लिए 15 मिनिट के लिए पुलीस हटाने की बात कर रही थी. Today you have lost all the moral rights की आप मुझे पे सवाल करें. तीसरी बात आपने ये कहा था कि सारे जो सरकार हैं जो भारती जनता पार्टी रूल्ड सरकार हैं उनमें इस प्रकार के उनुमाद हो रही है और इसलिए हम लोग जिम्मेदार है. देखे सरकार हमारी अगर है तो सभावी क्रूप से अखलाग जहां भी है मैं उसे नमस्कार करता हूँ इस प्रकार संसार से नहीं जाना चाहिए ता चाहे वो हिंदू हो या मुसल्मान हो इनसान है. अखलाग 2015 में सेप्टेंबर में गया अखलाग जब गया तो उस समय समाजवादी पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में थ चीन को लेकर, GST को लेकर, जमीन भूमी अदिग्रहण को लेकर आपकी पार्टी के उनने ताओं ने जो सरकार में बैठे हैं उन्होंने सत्ता में आने से पहले क्या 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 यो बजाया जाए? दिखाया जाए? कोई कुछ नी किस तरीके से 36 के आंकले के हिसाप से आप लो आती है ये पूरे देश नहीं सम्भी जी आपने बड़ा लंबा वक्त लिया हमें लगता है हम उसका जवाब इन से लेना भी चाहेंगे क्योंकि जो सत्ता में नहीं है वैसी जी हमको लगता है इस रेफरेंस में मत जाईए इनका जवाब दीजिए नहीं दीजिए हमें इसके मेटर मौझूदा वक्त का बड़ा सवाल ये है जो आकड़े हम लोग के सामने आए है 2010 से 2017 के लिंचिंग के लेके हो सकता है कि इससे पहले भी हो जब मोदी जी सत्ता में नहीं आए हो लेकिन जो आकड़े सुप्रीम कोट में रखे गए उसमें जो जानकारी दी गई उसमें इस बात का जिक्र है कि 97 परसेंट लिंचिंग जो है बीते तीन बरस में 2014 के बाद से हुई है जो अलग अलग राज्यों को नोटिस दिया गया है उस राज्यों को नोटिस 6 अपरेल को फरस्ट टाइम दिया गया था उसमें सिर्फ दो राज्यों ने जवाब दिया उनसे गुजरात अनिमेल प्रोइंच्छन एक 1954 सेक्शन ट्विल इसके तहट बचा लेते हैं आज सुप्रिम कोट में बात का जिक्राइब महरास्ट अनिमेल प्रोइंच्छन एक 1976 सेक्शन 13 इसके तहत उलो को बचा लेते हैं सेक्शन 15 करनाटक protection of cows loiter cattle preservation act 1964 इसके तहट बचा लेते ये एक सवाल उठा क्या इन चीजों को भी अब हटा दें इस एक काम कर रहा है रज जिसको ढाल बनाता है वो कानून के जरीए राज उनको सरक देता है लेकिन एक प्राइवेट डिगेट क्यों है ये बहस आज होने लगी सुप्रीम कोट में यहां तक मामला आगिया एक प्राइवेट डिगेट कहां से आ जाती है प्राइवेट आर्मी कहां से आ जाती है एक खास कलर कैसे आ जाता है ये सारे सवाल सुप्रीम कोट में अगर उठ रहे हैं तो हमें लग रहा है कि हम लोग के सामने challenges कहीं जादा serious हैं. अब यहां पर आईए. जितने लोग मरे, जिम्मेदारी किसी की है या नहीं है? सरकार की जिम्मेदारी है. क्यों सरकार की जिम्मेदारी है? सरकार का मतलब क्या है? सॉलिसीटर जनरल ने बहुत कि पराव का हम नहीं जम्मेदारी लेंगे स्टेट की जम्मेदारी बिलकुल बिलकुल ये तो हाथ धोने के बरावर है ना ये तो प्राइम मिनिस्टर ने भी कह दिया इंपॉर्टन लीडर नहीं है बता ही है कौन है इतने वाख्याद कारवाई क्या होनी चाहिए हम ब्रेक के बाद चुकि जन्ता को भी जोड़ेंगे साथ में उनके सवाल भी लेगे हमारा सवाल सिर्फ इतना है सेंटर कह रहा है कानून व्यवस्ता स्टेट का मसला है स्टेट स सुप्रीम कोट नोटिस दे के जवाब मांगना चाह रहा है पहले जवाब के बाद जो जवाब आया सुप्रीम कोट सैटिस्टा कहा जा रहा है रास्ता एक ही है जब तक बीजेपी फेद को आईडियोलोजी की नजर से देखेगी और बीजेपी जब तक गाए को इनसान से ज्यादा अहिमियत देगी ये वाखियात होते रहेंगे ये खतम नहीं होंगे राजनीती सत्ता के लिए है या राजनीती सिवा के लिए है राजनीती इनसाफ के लिए है राजनीती सत्ता अगर आप तो नहीं चाहिए जो कर रहा है ये नहीं देखने चाहिए कि मुसल्मान हिं हिंदू है आप राजनीती इसलिए कर रहे हैं कि आपके जो हिंदुत्वा की आइडियोलोजी है उसको मश्बूत किया जाए आप तो ना ना तो प्रॉलरिजम और डैवर्सिटी की आप बात कभी करते हैं इसलिए 90% पूरे वाकिया बी जे पी रूल सरकार में होती हैं और हद लिंचिंग को लेकर टकर बहुत जबरदस्त है अध्या का मसला भी उसके साथ ख़़ा है लेकिन हमको लगता है इतने बड़ी तादाद में लोग बैठे हुए हैं सवाल का है आपका हमारा सवाल है सर अगर ये ओवेसी जी बतलब इतने बड़े राश्ण नेता है तो योग को हत्यार रखने की जाद है क्योंकि वहाँ पर माइनोर्टी हैं क्या और जगा जो मुसल्मान मायर्टी है क्या उन्हें हत्यार रखने की जाद है मेरा जैसे लोग क्यों करना चाहिए पातराजी ये जो सवाल है, हम्में लकता है कि ये उस मर्म को छूता है जिस मर्म से हमने शुरुआत की थी आपकी राजनीती हो, YCJ की राजनीती हो, कॉंगरेस की राजनीती हो, किसी भी 40 guardian parties दिश्देश के भीतर है, किसी की राजनीती हो लेकिन जनता के बीतर मौजूदा वक्त में एक सवाल तो है उसे कुछ डर भी लग रहा है कुछ सैमावा भी है कुछ को लगता है कुछ एक्स्ट्रा पावर हमारे पास आ गया है इन सवालों के बीच लग रहा है कानून विवस्था कहीं कायब तो नहीं हो रही है एक डर और खौफ इस्तिती आई है मैं इसका आपको बड़ा तफसील एक उत्तर देता हूँ क्योंकि एक बड़ा प्रशना आपने रखा है नमबर एक देखिए पुन्य जी बुरा मत मानिएगा ये राजनीती है राजनीती में बहुत वर्षों तक कांग्रेस ने सत्ता का भोग किया है जब सत्ता से बाहर हो जाती है जल बिन मचली वाली हालत होती है इस ऐसे में बहुत सारे विश्यों को सड़यंतरकारी रूप में रखने का प्रयास होता है और राजनीती है होगा भी लिंचिंग कॉंग्रेस करा रही है बहुत साफ तोर पर मतलब आप संकेत में मत मुझे न आपको उदाहरन देके समझाऊंगा आप समझेंगे जरूर आप याद करिये दिल्ली में चुनाव हो रहा था एक ऐसा विमर्ष बनाया गया कि तमाम क्रिस्टियन के उपर अटैक शुरू हो गया है मोदी जी ने कहा है सब चर्च जला दो चर्च तोड़ दो यहां तक हो गया कि ओबामा जी को बोलना पड़ा कि यह क्या हो रहा है चुनाव खतम हो गया वो चर्च भी अपने जगा ठीक हैं और सब ख्रिस्टियन सेफ हो गये आप याद करिए एक 75 साल की नम थी कलकत्ता के नादिया जिला में जिनका रेप हो गया था ओवेसी सहाब से इंक्लूड करके तमाम लोग सड़कों पे उत्रे और कहें देखिए हिंदू और आरेसेस के लोगों ने बीजेपी के लोगों ने रेप किया है चार दिन बाद पुलिस ने पकड़ा चार मुसलमान बंगलादेशियों ने रेप किया था सब अपने घर में घुज गए वो प्लैकार भाकार फाड़के सब डस्मीन फेग दिया और सब घर में घुज गए वो कोई इसको सब पूरा गायब हो गया वो कौन का अरह अच्छा रेप अच्छा नहीं है हम नों उस पर बोलेंगे नहीं सब निखना बंद हो गया आप याद करिए एक ब्रेकिंग न्यूज आया था नों बैठे ते अचानक आया कि एक महिला है बंबई में उसने कहा कि मैं मुसल्मान हूँ और मुझे मोदी जी के राज में घर किराये पे नहीं मिल रहा है तो फूरा हर जगा डिबेट हो गया रहे है मोदी जी के राज में मुसल्मानों को घर किराये पे नहीं मिल रहा है दो दिन बाद मालूम पड़ा ये तो विशय कुछ और था वो न्यूज भी गयब हो गया देखिए OEC साहब मैं आपको बता रहा हूँ आप कह रहे हैं कि हम आइडिलोजी की वार लड़ रहे हैं RSS यहाँ पर हिंदू मेजोरिटेरियन फिलोसपी थोप रहा है बंदूओं आप बैठे हैं आपको साक्षी नाक्षी हाजिर करके बता रहा हूँ संग 1925 में बना 1925 से आज तक लगभग 91 वर्स हो गया है 100 वर्स अब हो जाएंगे मैं हाँ जोड़के आप सबसे पूछता हूँ कितने मुसल्मानों को हम ने मार दिया संग ने कितने मुसल्मानों को खतम कर दिया अंदूर इस देश में हमारे भाई हैं मुसल्मान 20 प्रतिशत आज उनकी आबादी है 2 प्रतिशत से बढ़ के 20 प्रतिशत होगी वही पाकिस्तान में 20 प्रतिशत से घट के 2 प्रतिशत हो गई हिंदूillar को बदें करने के साजिश बंद करें तो इसनों ने जो बात कही वह आपके यंदर क्या फिलिंग हुईत इन्होंने ठीक कहें पात्रन जींने एंवाद ठीक हिये क्या हुं हिंदू यह हिंदू जो है तो अब आपको कोई भैर करने की जुरूत नहीं है ना नहीं है सब ठीक ठाट इस भाहस के बाद सब ठीक ठाट ओएसी साथ एक मिनटे पुट ओएसी साथ जवाब दीजे चुकी इनके कुछ ऐसे जवाब थे जिसमें कश एक मिनट बंदुबर सुनिया अभी यहां सवाल हुआ आर्टिकल 48 का जी आर्टिकल 48 में आस्ता कहा है आस्ता नहीं है एकनॉमिक ग्राउंट्स पर डिरेक्टर प्रिंस्पल बनाया गया दूसरी बात इन्होंने RSS के बारे में कही बंच आफ थाट्स वी दे पीपल में क्या गुरू गोलवालकर न दो मुसल्मान और दो हिंदू मिल जाएं तो दो मुसल्मान भरोसा मत करो पेज नंबर के हवाला दे दू मैं चोहती बात आप आप ने कहा कि यह यह बटवारे की सियासत नहीं होनी चाहिए देखिए पहली जुलाई को एक गौर्मेंट सर्मन जो अलीगर्ड की ट्रेन में जा रहा था बुर्खा पेनकर जा रहा था उसको लोगों ने गेले पुछा कि यह कौन है तो उसने कहा कि मुझे डर है कि मुझे मार दिया जाएगा इसलिए मैं बुर्खा पेनकर निकल रहा हूं जुनेद की बात आपसे कर रहा हूं इनसानियत कहा मर गे इस मुलक में जु आई है कि कोई उसको बचाने वहाँ पर नहीं आया, वहाँ पर उठाकर फेक दिया गया उसको, और कितने दिन लगते खत्तर साब को वहाँ पर जाने के लिए, एलान करने के लिए, क्या मुसल्मान में आज दर और खौफ का माहौल किसलिए पैदा हुआ है, कोई ट्रेन में न क्शमीर में, कौन से आपने फूल खिला है कश्मीर में, दो साल से तो आपकी सरकार है, कश्मीर में जो लिंचिंग होई उसको आपने, आरे आप प्ले करवाईए ना, माना, मैंने, हमको लगता हो, क्लियर होना चाहिए, क्लियर नहीं, देखिए, क्या है कि मीडिया इस दौ उफदारी को बार-बार नहीं करते हैं, पनारस में हिटगवार ने खड़े होकर कहा था, ये हिंदू राष्ट है, हिंदू राष्ट बनना चाहिए, वहां से लकीर खीजी ती, और मुस्लिमों को लेकर भी उनके पूरे थौट जिस रूप में सामने आये ते, ये हिटगव पर रहे चुके हैं, आपका RSS का ओध क्या है, बताइए, आपको इन्लाइट करता हूँ, आपको इन्सानियत के दाएरे में आना चाहिए, जवाब दे दीजे, फिर हम लोग जरसागे, आपने हिंदू का और हिंदू राष्टर का विशय रखाए, रखाए, आपने हिंदू हमने नहीं रखाए, आपने सुकी 1925 से जिकर कर दिया, देखे, यहां आपको आज यहां एलानियातर तर्त तोर से बोलता हूँ, यह जो बैठे हैं, यह भूल जाए कि हिंदू शब्द कोई गाली है, या हिंदू राष्टर कोई गाली है, या वो कोई पढ़िये क्या लिखा है, उसमें आप तो सब पढ़ के आए है, उसमें लिखा एक नहीं बदारिये है, आप सुन लिजिए, हिंदू तो दीजिए, आपना जिरातर तो कर दो उसके बादिए, यह भूल तो बोलना हूँ, जसे लगतार बोल रहा हूँ, लेकिन, मसला खली य सब्सक्राइब करें जो तरीका जीवन का है वो हिंदुत्यों का जीवन है उन नदियों के बिल्कुल पढ़िए ना मैं अभी चैलेंज करता हूं रेफरेंस लेके पढ़िए सब्सक्राइब करना अपने मन को गुलाम के नामों पर कब मैंने अत्याचार किया कभ धुनिया को हिंदु करने घरगर में नर्संगहार किया कोई बतलाए काबूल में जाकर कितनी मस्जिदे तोड़ी मैंने भूबाग नहीं सत्षत मानव के हिरदय जीतने का निश्चे किया हिंदू तनमन हिंदू जीवन रग रग हिंदू मेरा परिचाए मुझे कोई अफसोस नहीं है मुझे कोई मुझे कोई बाच्टेजी जब ये कविता लिख रहे थे हिंदू गुनेगार नहीं है हिंदू लेंचिंग नहीं करता है हिंदू किसी को मारने के लिए यहां नहीं है मसला संविधान का था मसला स्टेट का था अपने टल भी आरी वाजपई के पचास की दशक की कविता का यहां पाठ कर दिया हमारा एक सवाल है बड़ा सिधा तोर पे सावरकर के हिंदूत में आरेसिस परसीदी चोट की गई सावरकर का हिंदूत ठीक है या आरेसिस का हिंदूत ठीक है देखिए हिंदूत जैसे बड़ा आइडियोजी यह कभी डिवीजन में नहीं देखा जा सकता आइडिलोजी को आप दिवाइड के पुरुथक पुरुथक देख सकते हैं नहीं बाट सकते हैं 2013 में रोहिंग्यान मुसल्मान बर्मा में मारे गए थे ये आजाद मैदान में एक लाख मुसल्मानों ने अमर जोती को तोड़ दिया था पांच लोगों को लिंचिंग करके हत्या कर दी थी उस समय OVCG कहीं नजर नहीं आ रहे थे इतिहास के पंडों को खंगालते हुए क्या मौझूदा वक्त को देखा जा सकता है मौझूदा वक्त की सियासत क्या इतिहासिक परिपेक्ष में रखी जा सकती है वर्तमान महौल के मद्दे नजर क्या जब विपक्ष में थे जो सत्ता में अब नहीं है वो विपक्ष में है उन सियासत को टटोलते हुए आगे की लकीर खिची जा सकती है बहुत तेरे सवाल है और मेरे ख्याल से जंता के मन में भी सवाल है टक कर सवालों के दाइरे में ही हम खत्म कर रहे हैं बहुत बश्शुक्रिया वजिसा बहुत बश्शुक्रिया संभित पातरई आप सभी गाई बहुत बश्शुक्रिया